अगर आपको भी पिंपर्स एकने की समस्या है तो ये वीडियो आपके लिए हेलफुल है ये रेमेडी आपके पिंपर्स के साथ साथ पिंपर्स के जो निशान हो जाते हैं ताक तब भी हो जाते हैं उन्हें भी दूर करने में ये रेमेडी हेलफुल है तो अभी तक अगर इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको ले लेना है नीम पॉडर यह मैंने आ लिया है एल्प गुड्नेस का नीम पॉडर आप कोई भी नीम पॉडर ले सकते हो कोई भी कंपनी का आप नीम पॉडर ले सकते हो अगर आपके पास नीम पॉडर नहीं है तो आप फ्रेश नीम लेके उन्हें पीस कर एक चम्मच ले सकते हो तो यहां पर ले लेना है एक चम्मच नीम पॉडर सो जैसा कि गाइस नीम में एंटी सेप्टिक एंटी बैक्टेरियल एंटी इंफ्लामेटरी एंटी फंगल प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो मुहासु को दूर करने में हेल्प करती है यह पिंपल्स को सुखाता है उन्हें खत्म करता है अब इसमें एट करेंगे टर्मरिक यानि हल्दी यह कस्तूरी हल्दी है किचन की हल्दी नहीं है जैसा कि गाइस मैंने आपको पहले भी बताया है कि फेस के लिए किचन की हल्दी यूज नहीं करना है कस्तूरी हल्दी यूज करना है फेस के लिए टर्मरिक में होती है एंटी इंफ्लामेटरी स्कीन टोन को सुधार और आपकी तुछा को चमकदार बनाती है अब इसमें एट करेंगे लेमन वन इस्पून ले ले लेना है लेमन जूस लेमन में विटामिन बी सी कॉंपलेक्स विटामिन गैल्शियम आयरन और फाइबर सही पोशक तत्व से भरा होता है जो इसकीन के है गुलाब चल रोज वाटर इसकीन के पोर्स को टाइट करता है इसकीन में नैचरल गलो लाता है रोज वाटर इसमें इतना एट करना है कि इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए अब इससे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है तो इसको अपने फेस पे कैसे लगाना ह चाहस बेहले आप अपना फेश वाश कर ले मंवाटर को अपने पूरे फेश पेश पर अपप कर ले जब यह फेश पैक डॉय हो जाये तब इसे दिटान नॉर्मल ऑठर से वाश करेबुर इस बार करें अपके पिंपल jaar र ऑना स्टार्ट हो जाएंगी आपका फेज क्लोइंग बनेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और में चैनल को सब्सक्राइब करिए सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब